क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. Bihar ने एक इतिहास रच दिया, या यूँ कहा जाए कि देश के सामाजिक न्याय के इतिहास में संवैधानिक प्रावधानों के लागू किए जाने के इतिहास में एक नया चैप्टर जोड़ दिया। मंगलवार को, इसी मंगलवार को बिहार सरकार ने गजट नोटिफिकेशन कर कर पचहत्तर फीसदी आरक्षण का जो फैसला उसका था जातिवार सर्वेक्षण के आधार पर, उसे लागू करने का ऐलान कर दिया। यानी मंगलवार के बाद 21 तारीख, 21 नवंबर 2023 bihar के राजनीतिक प्रशासनिक इतिहास में एक ऐसी तारीख बन गई जिसे शायद ही कोई भुला पाएगा। 75 फीसदी आरक्षण लागू हो गया और किसी ने विरोध नहीं किया। आपको याद है जब विश्वनाथ प्रताप सिंह जी ने, भारत के प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री, जब उन्होंने मंडल आयोग की रिपोर्ट के एक प्रमुख रिकमेंडेशन को लागू करने का ऐलान किया था 90 में, सन 1990 में, 7 अगस्त था संभवतः, उस दिन पूरे देश के उत्तरी हिस्से में, देश के उत्तरी हिस्से में, हिंदी हार्टलैंड के उत्तर प्रदेश, Bihar जैसे राज्यों में हाहाकार मच गया था, तूफान आ गया था। ऐसा लगा था कि ऐसी कोई अनहोनी हो गई है देश में कि जिसका हर कीमत पर विरोध किया जाना चाहिए था। और देश में लोगों को गुमराह किया गया, गुमराह करके सामाजिक न्याय की एक कोशिश को, एक हम्बल एफर्ट को, उसको भी बदनाम किया गया और इस तरह से समाज में विभिन्न वर्गों के बीच में खाई पैदा कर दी गई। लोग समझ नहीं सके कि दरअसल एफर्मेटिव एक्शन क्यों जरूरी है भारत जैसे देश में। उसको लोगों ने अन्यथा लिया और आज भी बहुत सारे लोग अन्यथा लेते हैं। लेकिन Bihar की कम से कम इस बात के लिए तारीफ की जानी चाहिए, जहां सबसे अधिक जात पात का आरोप लगता रहा है कि ये आरक्षण 75 फीसदी गजट नोटिफिकेशन मंगलवार को हो गया, लेकिन किसी ने विरोध नहीं किया। पूरी शांति के साथ पूरी समरसता के साथ, पूरी एकता के साथ आई थिंक bihar की जनता को, bihar के समाज को और बिहार सरकार को, bihar के प्रशासन को, सबको सैल्यूट करने का एक हक जरूर उनको मिलता है कि लोग सैल्यूट करें कि वहां कुछ भी नहीं हुई, बिल्कुल खामोशी के साथ सब कुछ हुआ। और तो और जो इस देश में आमतौर पे माना जाता है कि हिंदुत्ववादी जो पार्टी है दक्षिणपंथी खेमे की, वो सबसे अधिक एफर्मेटिव एक्शन के खिलाफ खड़ी हो जाती है। जब भी पिछड़ों के आरक्षण की बात आती है तो वो विरोध में खड़ी हो जाती है। लेकिन इस बार BJP नाम की हिंदुत्ववादी अपने को कहने वाली पार्टी ने भी समर्थन किया। शायद उनकी बहुत बड़ी राजनीतिक मजबूरी थी कि वो विरोध नहीं कर सकते थे। तो जातिवार जनगणना का पूरे देश में विरोध करने वाली भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार भी उसको बिल्कुल नागवार गुजरती है जातिवार जनगणना की बात। लेकिन bihar में जो BJP है वो जातिवार जनगणना के nitish kumar, tejashwi yadav की सरकार के फैसले के पक्ष में उतर गई। ऐसा नहीं कि उसने कोई रिवोल्ट कर दिया BJP की केंद्रीय नेतृत्व से, बिल्कुल नहीं। ये केंद्रीय नेतृत्व से मिलकर BJP ने यह फैसला किया, क्योंकि bihar में परिस्थितियां इस तरह की हैं कि उग्र हिंदुत्ववाद और उग्र दक्षिणपंथ नहीं चल पा रहा है। Bihar की सियासत ने, bihar की जनता ने उग्र हिंदुत्ववाद और उग्र दक्षिणपंथ को मरोड़ कर रख दिया है, मजबूर हैं वो समर्थन करने के लिए। तो nitish kumar और tejashwi yadav की सरकार का ये जो ठीक है, उनकी और आलोचनाएं की जा सकती हैं। nitish kumar की आलोचना कीजिए, tejashwi yadav की आलोचना कीजिए, अनेक मुद्दों पर कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं। और आलोचना से तो सरकारों को सीखना चाहिए। हम भी आलोचना करते रहे हैं तमाम सरकारों की, इस सरकार की भी हमने की है। लेकिन इस मामले में इस सरकार का वाकई स्वागत किया जाना चाहिए जिस तरह का इसने काम किया है। और दोस्तों ये मैं बताना आपको ज़रूरी समझता हूं कि bihar में पिछड़ा वर्ग की जो आबादी है 27.12% है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग की आबादी 36.014% है, अनुसूचित जात की आबादी 19.65% है और इसके अलावा अनुसूचित जनजाति की आबादी 1.68% है और सामान्य वर्ग जनरल कैटेगरी जो टोटल जातियां हैं सबको मिलाकर, जिसमें अन्य प्रतिवेदी जातियां भी हैं, वो fifteen, fifteen, one five, fifteen point five two percent है। तो इस तरह से आ, आ, मैं इस आंकड़े को ज़रूरी समझता हूं। इसी के मुतल्लिक आप देखेंगे कि आरक्षण के जो नियम है, प्रावधान है, वो भी तय किए गए हैं। 10% इसने अपर कास्ट के उन लोगों को आरक्षण मुकर्रर किया है जो ईडब्ल्यूएस के नाम पर दिया गया था और जिसको माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ किया था, तो उन लोगों को भी इसमें मिलेगा। इसके अलावा पिछड़े वर्ग के लोगों को जो आरक्षण मिलेगा उसमें दो कैटेगरी है। एक्सट्रीम जो बैकवर्ड कम्युनिटी है यानी अत्यंत पिछड़ा वर्ग, उसको 25 फीसदी, और जो बैकवर्ड कम्युनिटी है यानी ओबीसी जिसको पॉपुलरली कहा जाता है पॉपुलर टर्म में, उसको 18 फीसदी मिलेगा। शेड्यूल कास्ट को 20 परसेंट मिलेगा और शेड्यूल ट्राइब्स को जो मिलेगा वो 2 परसेंट मिलेगा। और E W S upper caste जो हैं, सवर्ण समुदाय के जो लोग हैं, उनको मिलेगा 10 परसेंट। तो इस तरह ये टोटल जो आंकड़ा है आरक्षण का वो 75 परसेंट होता है और 25 परसेंट जो बचता है 100 में वो आरक्षण मुक्त रहेगा, यानी आरक्षण उसमें नहीं रहेगा। उसमें जाहिर है अपर कास्ट के जो लोग हैं वही ज़्यादा आते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। कई जगह बैकवर्ड कम्युनिटी के लोग या अन्य वर्गों के लोग अगर कंपीट भी कर जाते हैं, उनकी मेरिट रहती भी है उस तरह की, तो भी उनको नहीं लिया जाता है। और कई बार तो ऐसा भी देखा गया है कि ओबीसी की मेरिट जो आरक्षण मुक्त जो श्रेणी है उसकी मेरिट से भी ऊपर हो जाती है। अनेक जगहों ऐसा भी देखा गया है। मुझे लगता है इस बारे में ज़रूर विभिन्न सरकारों को कदम उठाना चाहिए। लेकिन दोस्तों, आज जो बात करनी है हमें कि ये जो पचहत्तर फीसदी जो आरक्षण लागू हो गया, गजट नोटिफिकेशन हो गया बिहार में, इसमें, और जैसा मैंने आपको बताया कि पैंसठ फीसदी टोटल आरक्षण है इसमें, और पैंसठ परसेंट में टोटल दस परसेंट अपर कास्ट को है। इसके अलावा पिछड़ों, अत्यंत पिछड़ों, एस सी, एस टी वर्गों को जो पहले पचास फीसदी जो मिलता था, अब वो बढ़ा करके अट्ठारह फीसदी जो है, जो कोटा ईबीसी का था वो पच्चीस फीसदी हो गया, ओबीसी का कोटा बारह परसेंट था वो अट्ठारह परसेंट हो गया, एससी का कोटा सोलह परसेंट था वो बीस परसेंट हो गया, एसटी का कोटा जो एक परसेंट था वो दो परसेंट हो गया। तो ये बहुत बड़ी एक तरह की, आ, एक तरह की बहुत बड़ी घटना है, न केवल बिहार के लिए बल्कि पूरे देश के लिए, क्योंकि देश के दूसरे हिस्सों में भी जातिवार सर्वेक्षण के आधार पर एफर्मेटिव एक्शन को डिफाइन करने और आरक्षण के प्रावधानों को और पुख्ता करने के लिए बात की जा रही है। एक विमर्श चल रहा है पूरे देश में। कई राज्य सरकारों ने, खासकर राजस्थान ने, <clears throat> तेलंगाना, आई मीन मध्य प्रदेश ने और छत्तीसगढ़ की सरकार ने, इन लोगों ने जातिवार सर्वेक्षण को अपने मैनिफेस्टो में भी रखा है कि वो इसे एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं, इस फैसले को कि हम आरक्षण सर्वेक्षण कराएँगे। अगर सर्वेक्षण हो जाता है तो ज़ाहिर है एफर्मेटिव एक्शन के पूरे प्रावधानों को वो लोग रीडिफाइन करेंगे। तो ये एक बहुत बड़ी घटना है जो बिहार ने इनिशिएट की है और nitish kumar की सरकार और tejashwi yadav जो डिप्टी मिनिस्टर उनके हैं, rjd है उनकी पार्टी और jdu उधर है, nitish kumar की पार्टी, इसके अलावा लेफ्ट के लोगों का इनको समर्थन प्राप्त है, जिसमें सीपीआई, सीपीआईएम और सीपीआईएमएल तीन बड़े संगठन हैं। इसके अलावा congress पार्टी है गठबंधन में। तो तीनों ये ये सभी जो महागठबंधन बनाते हैं, इन्होंने वायदा किया था बिहार की जनता से कि वो ऐसा काम करेंगे और बिहार की जनता ने इनको निराश नहीं किया, इनको सरकार में लाया और आज की तारीख में ये इसी मुद्दे पर मुझे लगता है कि आगे भी अपनी लड़ाई, राजनीतिक लड़ाई को लड़ना चाहेंगे। तो ये जो मैं समझता हूँ कि जो भारतीय जनता पार्टी की एक राजनीतिक बाध्यता जो बिहार में नजर आ रही है कि वो राष्ट्रीय स्तर पर जो कह रही है उसको वो बिहार में नहीं कह पा रही है। राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय जनता पार्टी और मोदी और amitshah जी की सरकार कहती है कि जातिवार जनगणना नहीं कराएँगे, लेकिन जब बिहार में जातिवार जनगणना होती है, जातिवार सर्वेक्षण कह लीजिए उसको, तो उसका BJP विरोध नहीं कर पाती। ये अद्भुत है। और जातिवार सर्वेक्षण के जब आंकड़े आते हैं उस पर केंद्र के नेता कुछ भाषण जरूर दे देते हैं, उसमें आलोचना कर देते हैं कि अमुक बिरादरी का, अमुक समुदाय का आंकड़ा में कुछ हेराफेरी की गई है, गड़बड़ी की गई है, लेकिन फिर उन्हीं जातियों के नाम पर उनको सम्मेलन कराना पड़ता है। और इसके बाद दोस्तों, और दिलचस्प बात यह है कि जातिवार सर्वेक्षण की रोशनी में जब बिहार सरकार आरक्षण के फार्मूले को रीडिफाइन करती है, रीड्राफ्ट करती है, तो उस पर भारतीय जनता पार्टी का एक तरह से समर्थन आ जाता है, विरोध नहीं आ पाता। तो किसी ने विरोध नहीं किया अभी तक। हो सकता है कुछ एक आवाजें उठी हों, लेकिन सांगठनिक तौर पे, राजनीतिक तौर पे, एक प्रातिनिधिक तौर पे कोई विरोध नजर नहीं आता है। तो ये मैं समझता हूं कि बहुत बड़ी कामयाबी है बिहार की सरकार की और बिहार के महागठबंधन के नेतृत्व की कि इतना बड़ा फैसला किया लेकिन उतना बड़ा विवाद नहीं हुआ। तो दोस्तों, इस घटना को आ, मैं समझता हूं कि राष्ट्रीय राजनीति के लिए भी एक, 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 एक शुरुआत है जरूर कि राष्ट्रीय राजनीति में क्या इसकी कोई, आ, इसका कोई असर पड़ेगा, क्या इसको लेकर अन्य जो राजनीतिक दल हैं वो मैदान में भविष्य में उतरेंगे, क्या 2024 में यह इशू एक प्रमुखता के साथ सामने आएगा। तो आज इसी सवाल के साथ अपनी आज की चर्चा का समापन करते हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।